हेलो दोस्तो आज का छोटा सा वीडियो स्पेसिफिकली फॉर CMA स्टूडन्ट इस इस ओन दे रिक्वेस्ट ऑफ सीमे स्टूडन्ट और जेन्यून इस्यू है आप भी वीडियो देखोगे पूरा छोटा सा वीडियो है आप देखोगे आपको पता चल जाएगा कि यह जो इस इस्यूस है वो जैन्यूनी सी तो हमारा परपस यहां पर कैसा है कि we are not working on criticism कि यहां पर यह गल्ती है वो गल्ती है गल्ती तो है थोड़ी सी बट स्टील सी वेन यो आर वर्किंग इंडिया लेवल यह सब चीज इस इस्यू होती है बट आपको हमेसा देखना चीए ग्राउं तो कर सकते हों सी परपस यहां पर कैसा है कि over a period I am generally making less videos but still I take things as positively कि कई बार क्या होता है top management को पता ही नहीं कि यह issue है middle management ही सब खेल रहे हैं तो उपर तक issue जाना चीए कई बार तो वह sought out हो जाता है so let me give you one example of CA institute एक बार ऐसा issue आए था कि बस में कोई बच्चा CA का paper चेक कर रहा है और वो video viral हुआ I am talking about before 3-4 years so सब teachers ने एक firm positive तरीके से input रखा थोड़े video रखे और top management को बेजा किया रहे है ऐसे आप बच्चों के carrier के साथ खेलोगे कोई भी paper चेक कर रहा है CA बच्चों का तो उन्होंने पुरा systematic system बनाया it took little bit time but now online checking it is perfect calculations are there checkers को video webcam on रखना पड़ता है पुरा process बनाया उन्होंने तो कई बार क्या था है CMA Institute को भी कोई कोई चीज positively लेनी चीए कि ये genuine बच्चों के hit के लिए है so coming to the point two issues I am going to cover mostly CMA student के लिए it may be inter but mostly I am focusing on final सबसे पहला पिछले साल उन्होंने August में course change कर दिया है अभी तक बच्चों को books नहीं मिली किसी को मिली है particular subject की किसी को नहीं मिली कोई area में मिली है कोई area में नहीं मिली एमदाबाद की बात करें specifically बच्चों को नहीं मिली है books आज उस चीज को 8 मैने हो गया है आठ मीने का भी मुझे problem नहीं है वो pages कितने है let's go with statistics group 3 के dear friends सब आप module के pages इखटे करोगे तो 2624 pages है group 4 की बात करेंगे तो 2800 pages problem क्या है मैं बताता हूँ problem यह नहीं है institute ने book नहीं दिये तो क्या फर्क पड़ता है problem यह है कि इन बचों का exam है जून में आज mid March पे बैठे हैं काफी सारे बच्चे college के साथ कर रहे हैं CA में उनका TY का exam होगा किसी का MCOM का exam होगा इसमें से 15 दिन हिन निकाल दे जून तक उके उसी जून में exam है ऐसा मान लेते हैं तो 2.5 months 15 दिन हम कोई भी contingency को निकाल दे 60 days से divide करें तो per day इनको 43 pages का reading करना पड़े देगा one time reading के लिए और final में one time reading से pass होना उतना easy नहीं है ग्रूप two की बात करें तो उनको average 46 pages per day पढ़ने पड़ेंगे ये भी कब अगर दो दिन में यानि मैं अगर 13 March को ये वीडियो बना रहा हूं तो 2-3 दिन में book मिलती है तो उसके कोई आफार नहीं institute is not even ready to put a notification के भई हम 30 मार्थ तक आपको book पहुचा देंगे मानलो नहीं पहुचाते हैं ये मार्थ भी चला गया मीड एपरिल में आता है अगर 30 days average गिनूँगा तो 86 page per day बच्चों को पढ़ना पड़ेगा जो articles में जाते हैं final के बच्चे 10 to 6 कब पढ़ेंगे second group के बाद करो तो 90 pages कब पढ़ेंगे दोनों group किसी को देना है तो क्या करने का उसको आत्मत्या करने की आप समझो कभी ground level पे books कब तक नहीं दो गया ये पुटा commitment आप बोलो के sir pdf रख दिया हमने website पे pdf है pdf में से पढ़ेंगे चलो मैं मानता भी हूँ चलो pdf दे दिया it's a very good sign so you give a waiver to student why you are charging 25,000 for registration 25,000 रुपय आप किस चीज़ के ले रहे हो न तो बोल दो जिनका item जून में है और जिनको book नहीं मिलेगी हम उनको 10,000 refund कर देंगे बच्चे खुद zeros करा लेंगे but कुछ तो दो आप fees registration का full लेते हो किताबे time पे नहीं देते हो बच्चा manage कैसे करेगा और सुनो ये तो books की बात है और यहाँ पे books और cut off date में गिन रहा हूँ मैं exam का तो discussion ही नहीं कर रहा है institute knows very well what they have done in last one and a half year अब blood pressure का machine लेके बैठे हो न exam center पे और last moment पे पता गए exam cancel हो गई आती हुई उसके बाद cancel हो गई exam देने के बाद cancel हो गई आप बच्चों का BP तब measure करो के तो पता चलेगा कितना level पे stress होता है okay so top management is taking care about so many things okay they are having enough time to manage so many things they are playing crickets it's okay अच्छी बात है मैं मना नहीं कर रहा हूँ but जो core issue है जो board of studies का segment है उनको तो यह पता होना चीए ना पहले TCS का एक successful हुआ तो change किया चलो that is institute's internal matter that is what I am telling I am not here to criticize criticize करना हो तो exam पे ऐसे video बनाया होते कि एक लाग भी आते बट वो अपना purpose नहीं है अपना purpose है कि इसको कैसे positively आगे ले जा सकते हैं कैसे इस चीज़ को सुदार सकते हैं एक दूसरा genuine problem जो मुझे मिला है वो cut off dates of giving exam at final level मैंने काफी बच्चों को देखा और मैंने research भी किया कि institute की website पे practical training का rule है कि final से पहले दोनों group के लिए आपको 15 मन का training होना चीए एक group देना है तो आपको 10 months का article सिफ होना चीए at least 10 months but actually इसका कोई logic नहीं बैठता है क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि student ने 15 महीने complete कर दिये हैं मैं तो ऐसा बोल रहा हूँ student ने 2 साल complete कर दिये हैं बट मानला उसका कोई group बाकी था इंटर का और उसको final में अटर्म देना है जैसे ही जैसे say for example अभी किसी को जून में देना है वो नहीं दे पाएगा क्यों क्योंकि आपने registration window close कर दी dfn registration window close करने का क्या logic है what is any sound logic behind closing the registration CA institute never closes registration it is 365 day open cut off के लिए मैं बुलना हूँ why cut off के लिए भी क्यों close करने का CA में मानलो 3 साल आर्टिकल सिप था जो अभी reduce करके उन्होंने 2 साल किया है because they understand के 3 years is more that is again we can say they have taken things positively यहाँ पे अगर आप registration window open रखते हो CA में ऐसा है मैं comparison इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि layman को सायद ना समझ भाए किसी का आर्टिकल सिप खतम हो गया January में FAP में उसका result आया व आज से 4 साल पहले 5 साल पहले जब physical registration था central level तक पहुंचने में time जाता था data बच्चे का seat number देना difficult होता था तबका अगर यह rule है तो आज इसकी जरूरत नहीं है dear events आज यह तूरंत हो जाता है online payment है online verb submission है back end में आप automatic data generate होता है कितने बच्चों ने form भरा अगर आज की date में enough time in this IT era तो यह भी एक concern है इसमें बहुत सारे बच्चे फसे हुए हैं कि जिनको officially exam देना है बट वो नहीं दे पार है और वो December में देंगे अभी हमारे लिए क्या होता है क्या फर्क पड़ता है sir June December में क्या फर्क पड़ता है ऐसा नहीं जिसके घर पे financial issue है अगर वो 6 महीने पहले CMA बनता है उसका 50,000 salary बनता है तो तीन लाग का उसका financial loss है ना वो कौन compensate करके देगा who is going to compensate only because you have made some rule at that point of time it would be logical if right now it doesn't make any sense तो ऐसे चीज़ क्यों रख रहे हो तो ये दो चीज मेरा concern है कि जो existing बच्चे है उनको somewhere आप relaxation दो in monetary terms if you cannot give book if you can give book it is awesome thing you give a notification ये दिन से पहले हम book दे देंगे नहीं दे सकते तो consider what is best in student interest and another thing ये cut off date के बारे में सोच लो कई बार क्या होता है सालों से कोई provision चलता आ रहा है उसका हमें पता नहीं होता और उसकी आज की date में ज़रूरत नहीं जैसे कई बार ऐसा होता था कि society का audit आता था तो वो लोग आके हमें ऐसा बोलते है कि society audit हमें बैंक का जो checkbook होता है उसके counterfoil चीए वो compulsory requirement है वो compulsory requirement है वो law में भी दिखाते हमें कि check issue के counterfoil चीए भई वो law बनाये 1960s में अभी सब 95% payment में online करता हूँ counterfoil कहां से लाओंगा तो आप आपकी जगा पर राइट थे 1960 में अभी उसका sense है ये provision जब बनाये तब उसका sense होगा मैं मना नहीं कर रहा हूँ बट अभी है उसका अगर ज़रूरत नहीं है तो उसको positively close करो बचों के 6 महीने यानि बचों का 3 लाग का revenue loss है So I take things and I insist students, CMA students कि ऐसे कोई issue हो तो बताओ, as I said कई बार middle management को पता ही नहीं होता है इसका impact वो नीचे सुनते नहीं है, वो क्या election की अलग दुनिया चलती है उनकी और top management तक ये बात पहुँचती नहीं है, तो ये video थुड़ा सा share करो, क्योंकि मुझे पता है तक तक CMA के लिए कोई video भी नहीं बनाता, एक MEPL वाले कोई classist वाले सर है, वो बनाते रहते हैं, वीचारे मेनत करते हैं बच्चों के लिए, बाकी तो कोई करता भी नहीं, so I insist you share this and if you can tag, if you can put it on Twitter, okay and you can connect to your CMA institute, please try on that, okay, thank you, let's see, कुछ positive change आ जाता है, thank you very much.